दीदी अभी तो रहते हैं दीदी।
उधर भी।
कब से?
Hi everyone, welcome welcome back to my channel Sakshi's Dreamland. I hope you all are doing great. So जैसा कि आज की वीडियो का टाइटल देख के आप लोग ऑलरेडी समझ गए हो कि आज की वीडियो में आपको ले जाने वाली हूँ मेरी और आपकी फेवरेट जगह which is Banjara market. So yes, you heard it right, we are going to Banjara market. काफी दिनों बाद जा रही हूँ क्योंकि जैसा कि आपको पता है Banjara Market ना मेरे घर से तो काफी ज्यादा दूर है। सो, हम लोग जाने वाले हैं जो Banjara Market अभी न्यू ओपन हुई है घाटा विलेज में। जो भी डिटेल्स होंगी ना आपको लोकेशन की वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, सो, जरूर वहां पे चेक कर लेना। एंड मैं तो बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ, अगर आप भी एक्साइटेड हो तो पूरी वीडियो को ना एंड तक जरूर देखना। And if you are watching me for the first time, hi, I am Sakshi. I make videos on fashion, makeup, skincare, food, home decor and much more. So without any further ado, let's jump into the video.
So so, दोस्तों फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं Banjara market which is in Ghata village. Academy वाली जो है वो मेन Banjara Market है। सो, यहाँ पे ना हम काफ़ी देर तक भटकते रहे और फिर जाके हमें ये वाली Banjara Market मिली है। सो, जो मैंने आपको बताया अकेडमी वाली, वैसे अगर आप बोलोगे तो आप बिल्कुल सही लोकेशन पे पहुंच जाओगे। सो, कुछ इस तरह से आपको एंट्री देखने को मिलेगी। फर्स्ट शॉप पे ना आपको इस तरह के प्रोडक्ट्स देखने को मिल जाएंगे, मेटल के मिरर, शैंडलियर और वॉचेस, क्लॉक, वाटरफॉल, बहुत सारी चीज़ें ना यहाँ पे आपको एक ही शॉप के अंदर मिल जाएगी एंड काफ़ी अच्छी क्वालिटी में भी मिलेगी। ये वाली जो क्वालिटी है ना, ये मुझे पूरे Banjara Market में कहीं पे भी इतनी अच्छी फ्रेश क्वालिटी नहीं मिली। Then नीचे ना आपको इस तरह के कुशन्स मिल जाएंगे। और ना ये वाली जो Banjara Market अब जो हो गई है ना, काफ़ी ज़्यादा महंगी हो गई है, तो बहुत ही ज़्यादा प्राइस ये लोग बोलते हैं। प्लस इतनी ना बार्गेनिंग भी अब नहीं करते जैसे पहले होता था। बट आपको अगर जाना है तो डेफिनेटली आप विजिट कर सकते हो, खाली हाथ तो आप नहीं आओगे I am sure. सो इस तरह के आपको रग्स मिल जाएंगे एंड ये वुडन फ्रेम्स मिल जाएंगे। बहुत ही सुंदर सुंदर फ्रेम्स यहाँ पे अवेलेबल थे, बट इनका प्राइस था स्टार्टिंग फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़। फिर नीचे इन्होंने इस तरह की सेल लगाई हुई थी जो थी स्टार्टिंग हंड्रेड, टू हंड्रेड, three hundred. सो आपको इस तरह का ना वुडन मटेरियल तो बहुत ही ज़्यादा मिल जाएगा, वो भी ऐसे नीचे लगा ही मिलेगा। बट ये लोग ना प्राइस काफ़ी ज़्यादा एक महंगा बता रहे थे यहाँ पे भी, बट इनके जो पीसेस थे ना बहुत ज़्यादा सुंदर और एंटीक थे। अगर आप ढूंढने पे हो ना आपको काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। फ्रेम्स आपको मिल जाएंगे, इन फ्रेम्स को ना आप बाद में पेंट भी कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। सो बहुत सारी चीज़ें थी जो अच्छी भी लग रही थी देखने में। Then आपको इस तरह के मिरर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पे ना क्रॉकरी की तो आपको भरमार मिलेगी, यहाँ पे क्रॉकरी पे भी सेल लगती है रुपीज़ ट्वेंटी, थर्टी। Then इस तरह का ना मुझे वुडन फर्नीचर देखने को मिला जो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा था। अब ये I think यहाँ पे शिफ्ट हो गया, इसलिए ना जो फर्नीचर है काफ़ी ज़्यादा ऐसे पुराना और गंदा सा लग रहा था। May be due to dust वगैरह भी हो सकता है, बट ये आपको क्लीन करके अच्छे से पेंट वेंट करके ही देंगे। Then इस तरह के मेटल के आपको शो पीस मिल जाएंगे, बहुत ही सुंदर क्वालिटी थी इनके पास भी। स्टार्टिंग प्राइस यहाँ पे भी थ्री फोर हंड्रेड था।
बट बहुत ही खूबसूरत क्वालिटी मेरे को देखने को मिली। काफ़ी अच्छी अच्छी वैरायटी यहाँ पे देखने को मिली। अलग अलग तरीके से जो लीफ वगैरह हैं, डियर्स हैं, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी आपको। और यही पीसेस ना शोरूम में आराम से आपको एट नाइन थाउजेंड रुपीज़ के मिलते हैं। और क्वालिटी भी थोड़ी सी हैवी थी, ऐसा नहीं था कि हल्का मेटल था यहाँ पे। मुझे ये मिरर बहुत ज़्यादा पसंद आया था और ये भी मुझे बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगे थे। Then आ गए इस तरह की सेल पे, यहाँ पे ना प्लांटर्स लगे हुए थे, हंड्रेड रुपीज़ के फोर मिल रहे थे, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का ईच। तो इनमें भी थोड़ा बहुत डिफेक्ट होता है, बट यार पच्चीस रुपये में अगर आपको एक मिल रहा है तो डिफेक्ट का क्या ही करना है, मतलब चल जाता है, इतना डिफेक्ट होगा कि चल जाएगा प्रोडक्ट आपका। Then यहाँ पे आपको कप्स मिल जाएंगे, ये भी सेम प्राइस में ही यहाँ पे लगे थे। और इस तरह की क्रॉकरी आपको काफ़ी Banjara Market में देखने को मिलती है। और ये तो आप देख ही रहे हो काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में है ये कप और सॉसर, ये वन फिफ्टी रुपीज़ का भैया दे रहे थे। और इस तरह के फ्रेश आइटम्स भी यहाँ पे लगे थे जिनका प्राइस स्टार्टिंग होता है हंड्रेड रुपीज़। Then यहाँ पे वुडन फर्नीचर बहुत ही सुंदर सुंदर लग रहा था, ये तो मुझे बहुत ज़्यादा प्यारी लगी थी। Then उसके बाद यहाँ पे इस तरह के बर्तन भी आपको मिल जाएंगे। यहाँ पे प्रॉपर एक शॉप थी जहाँ पे आपको सारे बर्तन मिल जाएंगे ऐसे, और बहुत ज़्यादा सुंदर सुंदर लग रहे थे देखने में भी। मुझे ना बस जो पहले की Banjara Market थी उसके कंपैरिजन में इस बार सामान थोड़ा सा कम लग रहा था या थोड़ा सा कम अट्रैक्टिव मुझे लगा, या मे बी मैं बहुत बार देख चुकी हूँ तो इसलिए मुझे ऐसा लग रहा होगा। Then मैंने ये कैक्टस वाला येलो वाला मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था, and yellow is my favourite colour, तो उसको तो मैं छोड़ ही नहीं सकती हूँ, एंड तो मैंने उसको ले लिया था। Then इस तरह के आपको कप्स मिल जाएंगे, केटल मिल जाएगी, तो पूरा सेट यहाँ पे आपको अवेलेबल मिल जाएगा। डोनट वासेस में तो आपको बहुत सारी वैरायटीज़ अब देखने को मिल जाएगी, आपको प्लेट्स में बहुत सारी सुंदर सुंदर डिज़ाइंस मिल जाएंगे, कप्स में। सो क्रॉकरी की तो ह्यूज ह्यूज आपको वैरायटी मिलने वाली है Banjara Market में, बहुत सुंदर सुंदर क्रॉकरी मिलने वाली है, सर्विंग ट्रे वगैरह बहुत सुंदर मतलब देखने में लगेगी। फिर मुझे देखने को मिले ये शो पीसेस बुद्धा जी वाले जो बहुत सुंदर थे अगेन, और ये वाली क्रॉकरी भी मुझे बहुत पसंद आई। यहाँ पे स्टार की शेप थी, बहुत सारी शेप्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, बहुत सुंदर सुंदर और यूनिक डिजाइन मुझे इनके पास देखने को मिले। अगर आपको इस तरह की क्रॉकरीज पसंद है ना सर्व करने के लिए, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे विजिट करके ये तो ज़रूर बाय करना चाहिए। फिर जैसा कि मैंने आपको बताया वुडन फर्नीचर यहाँ पे बहुत सुंदर अवेलेबल होता है। So no doubt Banjara market में यूनिक चीज़ें तो आपको डेफिनेटली देखने को मिलती हैं। और अ, अब जो प्राइस है थोड़ा सा, जैसे मैंने बताया कि हाई तो हो ही गया है। फिर ये वाला मिरर मेरा फेवरेट है, हमेशा से मुझे बहुत ज़्यादा पसंद था। फिर ये ना मुझे काफ़ी ज़्यादा क्यूट लगी थी, बट ये ना यार बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव बोल रहे थे। इन्होंने बोला फोर थाउजेंड रुपीज़ के दोनों, फोर या सिक्स थाउजेंड समथिंग का इन्होंने दो का सेट बोला, जो बिल्कुल भी वर्थ नहीं था। मतलब अगर हज़ार पंद्रह सौ में मिला तो मैं डेफिनेटली ले लेती, बट फोर थाउजेंड में तो बिल्कुल भी वर्थ नहीं है। Then इस तरह के मेटल वासेस आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे तो बहुत सुंदर सुंदर प्लांटर्स की शेप मिल जाएंगी, टेबल्स मिल जाएंगे, बहुत सुंदर वैरायटी मिलेगी। फिर वुडन के जैसा मैंने आपको बताया नीचे सेल लगी हुई थी, तो ये भी अराउंड आपको टू थ्री हंड्रेड समथिंग का मिल जाएगा।
काफ़ी ज़्यादा ऐसी फालतू चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, बट अब इनका भी प्राइस इन्होंने हाई कर दिया है। फिर इस तरह की टेबल चेयर्स आपको देखने को मिलेगी। ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी थी और इस यहाँ पे ना आपको सारा वुडन का जो न्यू न्यू लुक्स होते हैं ना वैसे देखने को मिल जाएंगे। ये मिरर भी बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा था इसका फ्रेम। Then इस तरह के आपको बैठने वाली सेटीज मिल जाएंगी, प्लांटर्स मिल जाएंगे, मतलब भरमार तो आपको हर चीज़ की मिलेगी, हर चीज़। लैम्प्स बहुत ज़्यादा सुंदर थे यहाँ पे। ये वाले प्लांटर भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए। एंड यहाँ पे ना प्राइसेस थे 2500, 3000 इतने के बोल रहे थे ये प्लांटर्स। फिर जैसा कि आपको दिखाया मैंने क्रॉकरी, क्रॉकरी मुझे बहुत ज़्यादा सुंदर लगी इस बार, काफ़ी सुंदर सुंदर डिज़ाइंस आए हुए हैं। Then यहाँ पे ना ऐसे 10-10 20-20 रुपए के कप्स आपको देखने को मिल जाएंगी। प्लेट्स मतलब ऐसे 20 या 50 समथिंग की थी। Then यहाँ पे लैम्प्स की बहुत सुंदर वैरायटी थी। यहाँ पे ना मुझे लैम्प्स काफ़ी ज़्यादा प्यारे लगे थे। वैसे ना Banjara Market Gurgaon में आपको 2-3 जगह मिल जाएंगी, बट अभी जो शिफ्ट होके लोग यहाँ पे आए हैं वो है Ghata village Gurgaon near academy. So यहाँ पे ना ये कुशन्स वगैरह बहुत आपको चीज़ें मिल जाएंगी, मतलब बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें भी मिल जाएंगी और बहुत बेसिक चीज़ें भी आपको मिल जाएंगी। ये tea light holder 300 something का बोल रहे थे भैया। और कुछ चीज़ें ना आपको महंगा भी कोटेशन मिलेगी, मतलब आप ये ऑनलाइन भी अ, सस्ते में ले सकते हो कुछ चीज़ें, बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अ, आपको Banjara Market में काफ़ी अच्छे प्राइसेस में मिल जाती हैं। लाइट्स वगैरह भी आपको मिल जाएगी और इस तरह की अलग-अलग क्वर्की चीज़ें भी आपको देखने को मिलेंगी। स्टार्टिंग प्राइस था 300 रुपीज़, छोटी-छोटी चीज़ों का प्राइसेस था 300-400 रुपीज़, बट काफ़ी ज़्यादा क्यूट से लग रहे थे। ये हार्ट मुझे पसंद आया था, मैंने पूछा तो भैया ने बोला 400, सो मुझे बिल्कुल वर्थ नहीं लगा। Then इस तरह के मेटल आपको फ्रेम्स मिल जाएंगे, ये आपके घर पे ना काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं और इनकी क्वालिटी भी अच्छी थी। Then ये वाला लैंप भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था और इसका भी स्टार्टिंग प्राइस था 1500 एंड 2000 के बीच में। ये टेबल्स आपको देखने को मिल जाएंगे। ये वाले टेबल्स ना आपको हर शॉप में, मतलब इसमें कोई ऐसा यूनिक चीज़ नहीं है, ये तो आपको पूरे Banjara Market में मिल ही जाएगा। सो, सुंदर लग रहे थे ये वासेस भी बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहे थे। If you are a home decor lover then you should definitely visit Banjara market once. आपको लिटरली प्यार होने वाला है टू बी ऑनेस्ट। Then जैसा मैंने आपको बताया इस तरह की वुडन चीज़ें आपको बहुत मिल जाएंगी और बहुत एंटीक भी होती है, मतलब आप अपने अकॉर्डिंग इनको यूज़ कर सकते हो। बट अगेन इनका प्राइस बोल रहे थे स्टार्टिंग मतलब 400-500 और इस तरह के फ्रेम्स तो बहुत ही ज़्यादा महंगा बता रहे थे। इसमें मुझे एक छोटू सा फ्रेम पसंद आया था, बट उसका प्राइस ना इन्होंने बताया 700 रुपीज़, जो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव था। मतलब 200-300 में ठीक था, बट 700 तो बिल्कुल भी वर्थ नहीं है उसकी। सो इस तरह के फ्रेम्स यहाँ पे मिलेंगे, 700-800 रुपीज़ की बता रहे थे यहाँ पे फ्रेम्स। बट अगर आप कुछ यूनिक चीज़ ढूंढना चाहते हो ना, डेफिनेटली आपको यहाँ पे मिल जाएगी। Then इस तरह का भी आपको वर्क देखने को मिल जाएगा और इसका प्राइस था 2000-3000। बट टू बी ऑनेस्ट ये काफ़ी यूनिक चीज़ थी, तो इसका मतलब इतना जो प्राइस है वो मेरे अकॉर्डिंग सही है।
रेजन आर्ट इसमें किया हुआ था और बहुत सुंदर सुंदर यहाँ पे आर्ट मुझे देखने को मिला, काफ़ी यूनिक भी थी ये शॉप। तो यहाँ पे भी इस तरह के आपको कुछ ना कुछ चीज़ें मिल ही जाएंगी। अगर आप Banjara Market आ रहे हो कुछ हैवी चीज़ें लेने के लिए तो मेक श्योर कि आपके पास एक पर्सनल कैब हो या कुछ भी मतलब गाड़ी वाड़ी हो, सो that आप अपना सामान ले जा पाओ, क्योंकि यहाँ पे ना बहुत मुश्किल हो जाता है अ, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा दूर पड़ती है ये market और बहुत ही ज़्यादा ना अंदर अंदर है। एंड मेक श्योर कि आप शाम को ना टाइम से वापस निकल जाओ, because यहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा हो जाता है, क्योंकि ये market ना आप गाँव में इन्होंने बनाई है। सो मेक श्योर कि आप टाइम से वापस निकल जाओ यहाँ से। Then आपको वुडन फर्नीचर की तो भरमार मिलने वाली है। ये मुझे बहुत सुंदर बेंच लगा था एंड इसका प्राइस भैया ने बताया था अराउंड एट या टेन थाउजेंड के बीच में। Then ये स्केलेटन वाला भी काफ़ी ज़्यादा यूनिक था। अगर आपके कैफ़ेज़ वगैरह हैं तो आप डेफिनेटली इस तरह की थीम वहाँ पे लगा सकते हो। सो, अगर आपको कुछ यूनिक चीज़ लेनी है ना तो डेफिनेटली यहाँ से आपको मिलने वाली है। अगर आप कैफ़े रन करते हो तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें आपके मतलब की मिलने वाली हैं। Then मैं मिली यहाँ पे क्यूटेस्ट बच्चों से, Banjara Market के ना सबसे क्यूट बच्चे मुझे देखने को यहाँ पे मिले, तो मैंने इनको भी कैप्चर कर लिया। एंड चुटकू सा मुझे बहुत ही ज़्यादा क्यूट लगी ये बच्ची। सो कुशन कवर्स, कुशन, बहुत सारी चीज़ें अब आपको यहाँ पे मिलने वाली है। Table mats, table runner, sofa runners, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी और बहुत सुंदर सुंदर भी यहाँ पे प्रिंट्स आपको देखने को मिलते हैं। एंड ये वाले फ्रेम्स ना मुझे हमेशा से ही बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं और इसका भी प्राइस अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड स्टार्टिंग होती है।
मेरे भाई को ना ये चेयर और टेबल बहुत ही ज़्यादा पसंद आया, तो वो मुझे बोल रहा है कि प्लीज़ एक बार बैठ के देखो, तो उसको काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल लगा। सो, बस यही थी मेरी last shop and this was it for today's video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और हेल्पफुल रही होगी। पसंद आई होगी तो मेक श्योर मेरी वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।